मां भारती फाउंडेशन की अध्यक्ष ज्योति जैन के नेतृत्व में आज 16 नवंबर को एल्गिन अस्पताल में नवजात शिशुओं एवं माताओं को ऊनी वस्त्र, कपड़े और ओढ़ने बिछाने हेतु वस्त्र, पौष्टिक आहार एवं मिष्टान का वितरण किया गया। डॉक्टर प्रज्ञा धीरावाणी ने कहा कि शिशु के स्वास्थ्य की रक्षा करना हम सबका दायित्व है। डॉक्टर संगीता श्रीवास्तव ने कहा कि स्वस्थ शिशु समाज और राष्ट्र के लिए एक महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन करेंगे। हम इस अवसर पर उनके स्वास्थ्य एवं भविष्य निर्माण के लिए ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। इस महत्वपूर्ण एवं समाज हित कार्य में सुषमा बजाज, उदका साहू, बरखा गुप्ता, नीतू खरे, एकता साहू, इंदु गोल्हानी, उर्मिला साहू, नेहा सिरवानी, नीलम साहू, सरला घर, सुशीला साहू, सविता श्रीवास्तव, रीना रवि साहू, जयंत वैशाली टेठम्बरे, प्रभात जैन, शकुन साहू, साधना दुबे, जीपी दुबे, ज्योति जैन आदि का विशेष योगदान रहा।
माँ भारती दीर्घा फाउंडेशन के तत्वावधान में आज यहाँ पर एल्गिन अस्पताल में नवजात सौ नवजात शिशुओं को हम लोगों ने वस्त्रों का और उनके उपयोग की सामग्रियों का वितरण किया है। और हम सब यहाँ पर आकर बहुत ही गौरव का अनुभव कर रहे हैं, क्योंकि हम सब जानते हैं कि ये जो नन्हे नन्हे बच्चे हैं, इनको अभी पूरी प्रकृति के दर्शन करना है। और हम ये भी जानते हैं कि ये सब बच्चे हमारे राष्ट्र का गौरव है और हमारे राष्ट्र को इनको आगे बढ़ाना है। साथ ही साथ यहाँ पर उपस्थित हमने सौ प्रसूता माताओं को भी पौष्टिक आहार वितरण किया है। और हम ये भी जानते हैं कि ये जो माताएं हैं, ये हमारे इन बच्चों के भविष्य की आधारशिला है। तो इन सब के स्वास्थ्य और स्वस्थ स्वास्थ्य की हम लोग मंगल कामना करते हैं। जय हिंद, जय भारत और जय माँ भारती।
आज मातृ दिवस है।
हाँ जी, आज मातृ दिवस है और मातृ दिवस के चलते हमने इन माताओं को ध्यान में रखते हुए, उनके, इनको, इनकी दृष्टि को ध्यान में रखते हुए माताओं के लिए भी हम लोग इनको आज वचनबद्ध हैं कि इनको जो भी, जिस भी तरह के हम लोगों की आवश्यकता होगी तो निश्चित हम लोग इनके साथ खड़े रहेंगे।
जबलपुर से आशीष बात्रे की रिपोर्ट।